मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में मौजूद हैं एक सरकारी doctor.
Hello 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 hello.
Doctor साहब, आप पर सबसे पहला इल्जाम यह है कि आप हमेशा अपने मरीजों को यह कहते हैं कि भाई आपको दवा की नहीं दुआ की जरूरत है, ऐसा क्यों?
मैं इलाज से पहले मरीज को चेतावनी दे देता हूँ, मैं किसी लफड़े में पड़ना नहीं चाहता भाई।
देखिए, हमने सुना है कि आपके बहुत से पेशेंट चेकअप के दौरान ही हार्ट अटैक से मर जाते हैं, ऐसा क्या करते हैं आप?
भाई हम कुछ नहीं करते हैं इसलिए तो मर जाते हैं, कुछ करते होते तो बच ना जाते।
देखिए, हमने ये भी सुना है कि आप अपने पेशेंट को ठीक करने के बजाय उनकी बीमारी और ज्यादा बढ़ा देते हैं, ऐसा क्यों?
जज साहब, मैं अंदर से बहुत ही मोहब्बती आदमी हूँ, तो इलाज के दौरान मेरा मरीज के साथ एक लगाव हो जाता है, तो मैं खुद उसे अस्पताल से जल्दी जाने नहीं देता, तो उसे छुट्टी हमारे यहाँ देर से मिलती है।
देखिए, हमने सुना है कि आपके पेशेंट हिम्मत सिंह अपनी रिपोर्ट देखते ही हार्ट अटैक से लुढ़क गए, ऐसा क्या लिखा था आपने रिपोर्ट में?
भाई हिम्मत सिंह की बात ना करें, वो बड़ा बदतमीज है। ए, मेरा मतलब बड़ा बदतमीज था। मैंने उनको रिपोर्ट देने के लिए बुलाया था सुबह दस बजे, वो शाम को पाँच बजे तक आए नहीं, तो मैं जाते जाते उनकी रिपोर्ट के ऊपर लिख गया report of late Himmat Singh. ये तो भाई जबान का हेर फेर था, दरअसल मैं किसी लफड़े में पड़ना ही नहीं चाहता।
मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में मौजूद हैं सुपर फ्लॉप फिल्म रावण के डायरेक्टर मिस्टर हनी रत्नम।
वणक्कम।
अब हनी जी, आप हमें सबसे पहले यह बताइए कि आपने रावण जैसी फ्लॉप फिल्म क्यों बनाई?
अन्ना, I must tell you, मैं करेक्टर में इतना खो गया कि बैड पर्सन पे फिल्म बनाते बनाते बैड फिल्म ही बना दिया। मैं क्या करेगा?
देखिए, आप पर यह भी आरोप है कि आपने फिल्म की एडिटिंग अच्छे से नहीं की, जिसकी वजह से फिल्म फ्लॉप हो गई।
<laughs> ये रावण फिल्म का एडिटिंग हुआ किधर है?
हाँ, साउथ में।
नहीं नहीं, मेरा मतलब है पूरी कुट्टी एडिटिंग डरा पर कुट्टे चिट्ट पुट्ट।
सर, मैं समझा नहीं।
<laughs> मैं भी ज्यादा समझा नहीं, मैं हिंदी में बोलता है। रावण फिल्म का एडिटिंग हुआ नहीं है, अगर एडिटिंग होता था तो फिल्म बचता किधर था? <laughs> I must tell you.
देखिए, हमने ये भी सुना है कि आप ये कहते फिरते हैं कि आपने कुछ ऐसा काम कर दिया जो कोई नहीं कर पाया। अब आप ये बताइए कि आपने ऐसा क्या कर दिया?
<laughs> Anna, I must tell you, मर कुट्ट पुट्ट रे पर कुट्ट बना मर कुट्ट रिट चिट्ट पुट्ट कुट्ट रुड मुंड कटा।
सर, मैं समझा नहीं।
Okay, I must tell you in Hindi. Ravan film आने के पहले फिर भी कोई कोई लोग रावण का नाम लेता था।
रावण फ़िल्म देखने के बाद कोई भी रावण का नाम नहीं लेता है। मैं क्या करेगा?
दोस्तों, आज हमारे साथ है मसाजवादी पार्टी के नेता श्री मुलायम सिंह यादव जी। आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद।
सर, यूपी बिहार के वोटर्स का नेताओं से विश्वास उठ गया है। पिछले इलेक्शन में सिर्फ 18% वोट मिले थे।
आपकी जानकारी के लिए बता दूं, वो 18% वोट भी हम नेताओं द्वारा जो फर्जी वोट डलवाए गए उसकी वजह से मिले, वरना आजकल के जितने नौजवान बच्चे हैं, जब इनकी वोट देने की उम्र आती है, ये उत्तर प्रदेश और बिहार छोड़ के धंधा रोजगार के लिए मुंबई, दिल्ली, कलकत्ता, पंजाब चले जाते हैं, तो वोटिंग होगी कहाँ से?
आ, नेताजी, आप हमारे दर्शकों को बताइए, अगर आपकी पार्टी सत्ता में आती है तो एजुकेशन के गिरते हुए स्तर को आप कैसे सुधारेंगे?
भाई, पूरा देश जानता है कि हमने ऐसी व्यवस्था कर दी है कि कक्षा आठ तक कोई बच्चा फेल नहीं हो सकता। रही बात उसके आगे की, तो उसके आगे हमारी सरकार सख्त कदम उठाएगी और नकल की भली भांति व्यवस्था होगी।
हाँ?
यह हमारा वादा है।
नेताजी, आ, पिछले दिनों बात सुनने में आई कि आपकी पार्टी के एक विधायक ने एक आदमी पर पेट्रोल डाल दिया, उसे जला दिया। अब इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
हमें भी बहुत गुस्सा आया, हमने उनको बुला के स्वयं फटकार लगाई। हमने कहा जब केरोसिन मतलब घासलेट सस्ता है तो महंगा पेट्रोल बर्बाद करने की क्या आवश्यकता, ये सोचने का विषय है। हमारे नौजवान पीढ़ी को इस पर ध्यान देना चाहिए।
दोस्तों, आज हमारे साथ है हमारे देश के एक और महान नेताजी। आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। अ, नमस्कार सर।
नमस्कार छोरी।
सर, पॉलिटिक्स में होने के बावजूद भी आप क्रिकेट में ज्यादा इंटरेस्ट क्यों लेते हैं?
और सीधी बात है भाई, आजकल क्रिकेट में पॉलिटिक्स से ज्यादा इंटरेस्ट मिलता है।
ओह, अ, लेकिन नेताजी, आपको नहीं लगता ये दोनों फील्ड्स कुछ अलग-अलग हैं?
<laughs> और बावली छोरी, कौन बोल दिया तेरे को? वो दोनों ही क्षेत्र एक ही है। क्रिकेट में देख, एक बॉल के पीछे सारे खिलाड़ी पागल की तरह भागते हैं और पॉलिटिक्स में एक कुर्सी के पीछे सारे नेता बावले की तरह भागते हैं।
<laughs> नेताजी, लेकिन क्रिकेट में तो चीयर गर्ल्स भी होती हैं।
तो गलत बात मत कर छोरी, तेरे को नॉलेज नहीं है। क्रिकेट में तो सिर्फ चीयर गर्ल्स होती है, पॉलिटिक्स में तो चीयर्स भी होती है और गर्ल्स भी होती है। तेरे को यकीन नहीं होता तो हमारे सहयोगी एमडी तिवारी से पूछ ले, सेम टू सेम है।
<laughs> नेताजी, क्रिकेटर्स के तो बहुत सारे फैंस होते हैं, आपके क्यों नहीं होते?
इब सुन तू, क्रिकेटर्स के तो सिर्फ फैंस होते हैं, हमारे तो बंगले में, घर में, दफ्तर में, कार में, यहाँ तक कि टॉयलेट में एसी होते हैं।
फैंस तो पुरानी बात है, फैंस तो आउटडेटेड है भाई। Hello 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 dinner में क्या लेंगे सर?
hello, क्या क्या ऑप्शन है आपके पास?
यस या नो?
है? ये मतलब आपका खाना खा के हमारा पेट तो नहीं गड़बड़ करेगा ना?
नो वे सर, मैं पर्सनली एक एक प्लेट खुद ही चखती हूँ, फिर गेस्ट को पेश करती हूँ।
है? ये, ये आपका हवाई जहाज इतना हिलता क्यों है? पायलट नया है क्या?
यस सर, आई मीन हमारे पायलट ने अभी भी प्लेन उड़ाने का ताज़ा ताज़ा क्रैश कोर्स किया है।
है? है? क्रैश कोर्स? ये आपका पायलट कोई गड़बड़ तो नहीं करेगा ना?
नो वे सर, मैं आपको एश्योर करती हूँ हमारा स्टाफ दोबारा गलती नहीं करता। और वैसे भी सर, प्लेन दो बार तो क्रैश नहीं हो सकता ना।
हम्म, ये आपके एयरलाइंस का नारा है, आप हमारे साथ एक बार सफर कीजिए, आप हमें आसानी से छोड़ नहीं पाएंगे। मतलब?
वेरी सिंपल सर, हमारी फ्लाइट में एक ही इमरजेंसी डोर है जो वर्क कर रहा है प्रॉपरली। अब इतने सारे पैसेंजर्स और एक डोर तो छोड़ने में तकलीफ होगी ना।
हम्म, इसका मतलब हमें इमरजेंसी में खुद ही पैराशूट लेके कूदना पड़ेगा।
यस सर, और मैं आपको श्योर करती हूँ कि पैराशूट हवा में खुल जाएगा। बाई चांस अगर पैराशूट हवा में नहीं खुला तो आप नीचे जाके हमारे हेड ऑफिस में कंप्लेन कर सकते हैं। रिमेंबर, बोर्डिंग कार्ड दिखाना पड़ेगा वहां।
भाई साहब, ओ भाई साहब, ये खिड़की खोल दो, बड़ी गर्मी लग रही है।
का पगलेट पना का बात कर रहे हो? हवाई जहाज का खिड़की खुलता है कभी?
पर भाई साहब ये तो ट्रेन है।
अरे चुप रहो। अरे एक तो ट्रेन का टिकट लेके हवाई जहाज के मजे ले रहे हो, ऊपर से चपर चपर कर रहे हो। आदमी सो रहा है, उसको सोने दो, डिस्टर्ब कर रहे हैं बड़े।
अब भाई साहब ये पंखा ही चला दो, ये भी खराब है क्या?
अरे परेशानपुर से आए हो का? रेलवे का पंखा कभी खराब होता है? रेलवे का पंखा अच्छा रहता है।
अरे तो फिर ये क्यों बंद है?
वहां मेन स्विच उड़ गया है, पंखा बढ़िया होता है रेलवे का।
अरे भाई साहब, ओ भाई साहब चेन खींच दो, मुझे तो यहीं उतर रहा था।
चुप बैठो। अगर चैन होती तो हम खींच ना लेते, अपने गांव के सामने ना उतर जाते। ये सब चोरुए लोग चैन खींच खांच के बेच डाले हैं दस रुपए किलो। अब फालतू में प्लेटफार्म तक जाना पड़ेगा।
दोस्तों आज हमारे साथ है नवजोत सिंह पिद्दू जी। आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। Welcome to our show sir.
ओ सत श्री अकाल जी।
Sir आप तो हर लाफ्टर शो में दिखाई देते हैं, लेकिन आपके बगल वाले जजेस बदल क्यों जाते हैं?
मोहतरमा, मैं सिर्फ यही कहूंगा कि डम डम डिगा डिगा मौसम भिगा भिगा। जहां तक मेरे बगल वाले की बात है, उसे तो मैदान छोड़ के भागना ही होगा, क्योंकि मैं टेबल से ज्यादा उसको जब पीटता हूं।
आ, सर आप ये भी कहते हैं कि आपका नाम सचिन तेंदुलकर से भी बड़ा है। आ, ये बात कुछ समझ नहीं आई।
मोहतरमा, पूरी दुनिया जानती है कि सचिन के नाम में सिर्फ दो ही शब्द हैं, सचिन तेंदुलकर और मैं हूं नवजोत सिंह पिद्दू। वो गया।
सर आप ये भी कहते हैं कि सचिन ने अगर 200 का रिकॉर्ड तोड़ा है तो आपने उससे ज़्यादा बड़ा रिकॉर्ड तोड़ा है, ये बात कुछ समझ नहीं आई।
मोहतरमा, पूरी दुनिया जानती है कि पिद्दू जो बोलता है सीना ठोक के बोलता है। जैसे सचिन ने 200 का रिकॉर्ड बनाया, मैंने 500 का रिकॉर्ड तोड़ दिया। मैं बाजार गया, 500 रुपए का रिकॉर्ड लाके यूं तोड़ दिया।
दोस्तों आज हमारे साथ हैं नवजोत सिंह पिद्दू जी। आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। Welcome to our show sir.
ओ सत श्री अकाल कुड़िए।
Sir आप इंडियन क्रिकेट टीम से बहुत सालों से जुड़े हुए हैं, अभी की इंडियन क्रिकेट टीम के बारे में आप क्या कहेंगे?
<laughs> हुजूरे वाला, करंट इंडियन टीम है फुल ऑफ गड़बड़ झाला। अगर सचिन है तो बोलो तारा रारा, और सचिन नहीं तो गैरेज में खड़ी हुई कोई खटारा।
<laughs> सर इस बार आईपीएल में किंग्स इलेवन पंजाब की कंडीशन काफी खराब थी, इसके बारे में आप कोई कमेंट करना चाहेंगे?
हुजूरे वाला, पक्के से तो नहीं, लेकिन जहां तक मुझे याद है 93 में किसी महापुरुष ने कहा था कि हार के जीतने वाले को ही बाजीगर कहते हैं। रही बात पंजाब किंग्स 11 की, दे आर लाइक रामू की आग, जिनको देखकर दर्शक रहे हैं भाग। या!
वाह पाजी, तुसी छा गए। आपको रिटायरमेंट छोड़ के वापस क्रिकेट टीम में आ जाना चाहिए, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
ना माता जी ना, मैंने माफ करो। ओ चक दे बल्ले, फेंक दे गिल्ली, पकड़ ले माइक और पहुंच जा दिल्ली। या!
नमस्कार देवी और सज्जनों, आइए एक बार फिर से खेलते हैं एबीसी, यानी कि अब बकवास चालू। आज हॉट सीट पे जो आने वाले हैं ये मॉडल कम एक्टर है, बेके पार्डन, मॉडल कम है और एक्टर बहुत कम है। Please welcome Arjun Rampal.
Hi.
कब आए?
Right now.
आइए बैठे। आपके लिए पहला सवाल ये रहा, बॉलीवुड में हीरो बनने के लिए किस चीज की सबसे ज्यादा आवश्यकता होती है? ऑप्शंस आर ए अच्छी एक्टिंग, बी अच्छी डांसिंग, सी अच्छे एक्सप्रेशंस, या D none of the above.
I think none of the above, क्योंकि ना ही मैं अच्छी एक्टिंग करता हूँ, ना ही मैं अच्छी डांसिंग करता हूँ, ना ही मैं अच्छे एक्सप्रेशन देता हूँ, फिर भी मैं बॉलीवुड का हीरो हूँ।
बहुत खूब अर्जुन। अगला सवाल आपके लिए आ रहा है, आ रहा है और ये रहा। नेशनल अवार्ड किसको मिलता है?
या
A most deserving, B least deserving, C गुड लुकिंग या D worst looking?
The most deserving actor, yeah.
ओ ओ अर्जुन, गलत जवाब। भाई ये जवाब आपका सही होता अगर आपको नेशनल अवार्ड ना मिला। इसका सही जवाब है द लीस्ट डिजर्विंग।
Really?
इसलिए अब आप जा सकते हैं। देवियों सज्जनों, एबीसी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मेरे सामने हॉट सीट पे जो सज्जन आने वाले हैं, ये डायरेक्ट फ्रॉम रामगढ़ ठाकुर बलदेव सिंह। स्वागत कीजिए ठाकुर साहब का। ठाकुर साहब।
चाय।
ओ, आई एम सॉरी, आपको तो पहले ही काम जो है, सॉरी, प्लीज बी सीटेड। पहला सवाल कंप्यूटर स्क्रीन पर यह रहा। उपेन पटेल के हिंदुस्तान में कितने फैंस हैं? ए दस हजार, बी पंद्रह हजार, सी पांच सौ, डी सिर्फ पांच।
इसका जवाब है डी, सिर्फ पाँच, क्योंकि उसके ड्राइंग रूम में दो लगे हैं और बेडरूम में तीन लटक रहे हैं।
ये कैसे? <laughs> ठाकुर साहब सही जवाब, मुबारक हो।
जय।
सॉरी सॉरी। एनीवेज, अगला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर आ रहा है और ये रहा। इन चारों हीरोइनों में से सबसे हॉट कौन सी है? A Lara Dutta, B Bipasha Basu, C Mallika Sherawat या फिर डी प्रियंका चोपड़ा।
जय, इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है।
मतलब?
आ, सही जवाब है ई, रामलाल।
अरे ठाकुर साहब क्या कह रहे हैं आप? देखिए आप शक्ल से ऐसे नहीं लगते।
अरे जय, क्या है ना कि मेरा पूरा काम करते करते रामलाल और रामलाल का दिमाग पूरी तरह से हॉट हो जाता है।
अरे सवाल ये कंट्रोल कीजिए। अगला सवाल ये रहा। गब्बर सिंह पूछते हैं कि कितने आदमी थे? ऑप्शंस हैं ए दो, बी तीन, सी चार या फिर डी छह।
जय, इसका जवाब है डी, छः।
गलत जवाब।
नहीं नहीं जय, इसका जवाब डी है, यानी छः।
ये ये, ये कैसे?
क्योंकि मुझे अभी तक याद है एक बार गब्बर ने कहा था कि ठाकुर ने छक्कों की फौज बनाई है।
<laughs> सही जवाब ठाकुर साहब, मुबारक हो।
जय।
ओ मुझे याद है गब्बर ने आपके पहले ही।
जय, मेरे को नहीं खेलना तुम्हारा एबीसी, मैं जा रहा हूँ।
अरे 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 ठाकुर साहब, ठाकुर साहब देखिए, अरे मैं,
आज रामलाल, डार्लिंग रामलाल।
अरे ठाकुर साहब।